नमस्कारम एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। महावीर का जब आप नाम ले लोगे तो ऐसी एंटिटीज़ आपके आसपास नहीं भटकेंगी। क्या इसके अलावा कोई और ऐसा मंत्र है जिसको चैंट करने से, या कोई और ऐसे देवी देवता हैं जिनका नाम लेने से ये जो निगेटिव एंटिटीज़ हैं वो हमारे पास आसपास ना भटके? हाँ, ऐसी देवी है जिनका नाम लेकर हमारे आसपास ऐसी निगेटिव चीज़ें भटक ही नहीं सकती। Ling Bhairavi Devi. Ling Bhairavi Devi के आसपास इवन आपने अगर Ling Bhairavi Devi पेंडेंट पहना है तो ऐसी चीज़ें आपको टच भी नहीं कर सकती, क्योंकि उस पेंडेंट की वजह से आपके इर्द गिर्द एक एनर्जी का घेरा होता है और साथ ही साथ Ling Bhairavi Devi की एनर्जी इतनी फियर्स है, इतनी फियर्स है कि ऐसी चीज़ें आपको छू नहीं सकती। छू नहीं सकती इन द सेंस कि ऐसी चीज़ें आपके ऊपर प्रभाव बहुत रेयरली ही डाल सकती है, बहुत मुश्किल से ही डाल सकती है। जैसा कि हमने कहा कि अगर हम महावीर का नाम लेते हैं तो भूत पिशाच निकट नहीं आते हैं। ऐसा क्या हर किसी, हर किसी के साथ ज़रूरी है? आपने जीवन भर बजरंग बली का नाम नहीं लिया और जैसे ही आपके ऊपर आपत्ति आई, विपत्ति आई, तो आप उस समय पे हनुमान चालीसा कर रहे हैं। तो हो भी सकता है ये चीज़ काम करे, क्योंकि ये कहा जाता है कि जिस समय आपके अंदर भाव हो उसी समय पर भगवान दर्शन देते हैं। पूर्ण, पूर्ण, पूरा भाव होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर एक व्यक्ति की कहानी हमेशा सुनाई जाती है कि एक व्यक्ति देवी की पूजा करते थे और देवी की वो पूजा करते थे, उनको भोग लगाते थे, धूप बत्ती लगाते थे, सब कुछ लगाते थे। तो बहुत समय, बहुत समय हो गया उन्हें पूजा करते हुए, लेकिन उन्हें कोई फल नहीं मिल रहा था। कुछ भी जो, जो प्राप्त करना चाहते थे वो नहीं मिल रहा था। देवी उनके सामने प्रकट नहीं हो रही थी। तो एक बार वो किसी पंडित जी के पास गए। पंडित जी ने बोला कि आप उनकी पूजा के बजाय इन दूसरे देवता की पूजा करना स्टार्ट करो। तो दूसरे देवता की मूर्ति लाकर घर में रखते हैं और होता क्या है कि वो दूसरे देवता के सामने धूप बत्ती जलाते हैं और धूप बत्ती से जो धुआं निकल रहा था वो धुआं जो देवी की मूर्ति थी उस, उस तरफ जा रहा था। तो व्यक्ति क्या करता है कि उसको गुस्सा आ जाता है। वो सोचता है कि ये धु-, ये धुआं इनको नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मैं इनकी इतने समय से पूजा कर रहा हूँ लेकिन ये मेरे को दर्शन नहीं दे रहे। तो वो क्या करता है, वो व्यक्ति वो जो मूर्ति होती है उस मूर्ति के नाक रुई से ब्लॉक कर देता है। तो जैसे ही वो ये, ये कृत्य करता है तो उसी समय पर देवी प्रकट हो जाती है। तो वो आदमी हक्का बक्का रह जाता है कि बोलता है कि इतने समय तक मैंने पूजा करी तुमने दर्शन नहीं दिए। तो देवी उसको बोलती है कि आज तक तूने मुझे पूरे मन से मानकर मेरी पूजा नहीं करी, इसलिए प्रकट नहीं हुई, और आज तूने ये समझ लिया, ये मान लिया कि मैं यहाँ पर हूँ, तो तूने मेरे उस मूर्ति की नाक बंद कर दी। तूने ये मान लिया, तेरे अंदर ये भाव आ गया कि ये मूर्ति में सही में देवी है, तो इसलिए देवी प्रकट, देवी कहती है कि मैं प्रकट हो गई। तो ये भाव जो है, अगर आपके अंदर भाव की उत्पत्ति हो गई तो उस समय पर चीज़ें घटित हो सकती हैं। परंतु आपने कभी मान लो कि कभी तक कोई पूजा, कोई बजरंग बली की जो है आपने पूजा नहीं करी, ना हनुमान चालीसा, कभी भी कुछ नहीं करा, अचानक से आप किसी दिन ये सोच रहे हैं कि भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे, तो ऐसा शायद बहुत मुश्किल से हो कि आप बिल्कुल बचा लिए जाओगे। और मैं उन लोगों के लिए स्पेशली ये वीडियो बना रहा हूँ जो लोग Ling Bhairavi Devi की स्तुति करते हैं, Ling Bhairavi Devi की साधना करते हैं। दोस्तों, मैंने एक मेम देखा था, उस मेम में ये दिखाया गया था कि एक व्यक्ति के आसपास निगेटिव एंटिटीज़ जो है वो मंडरा रही हैं, तो वो व्यक्ति क्या कर रहा है, वो Ling Bhairavi Devi Stuti चैंट करने लगा। तो वो जब Ling Bhairavi Devi Stuti चैंट करने लगा तो भूत कह रहे हैं कि तू चीटिंग कर रहा है, क्योंकि उसमें ये दिखाया गया है कि देवी जो है, देवी की एनर्जीज इतनी पावरफुल है कि वो आपके आसपास जो है आ नहीं सकती। देवी स्तुति अपने आप में बहुत पावरफुल है। जब आप इस चैंट को करते हैं तो आप एनर्जीज़ को फील भी कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त एनर्जीज़ इससे रिलीज़ होती हैं और आप देवी से कनेक्ट होते हो। और अगर आप डेली देवी स्तुति की प्रैक्टिस, देवी स्तुति चैंट करते, देवी साधना करते हो, तो मान लो आप एक ऐसी अवस्था में पहुंच गए। कभी-कभी हम ऐसी स्टेट में पहुंच जाते हैं जहां पर चीज़ें हमारे हाथ से बाहर हो रही हों, तो उस समय पर क्या करना चाहिए? उस समय पर आपके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, टोटल सरेंडर करना। हमारे बस से बाहर हो रही है, अब तुम ही करो जो करना है। इसका एक बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है कि श्री कृष्ण के एक भक्त होते हैं, वो भक्त एक विपत्ति में पड़ जाते हैं, उनको जो है रास्ते में जंगल में शेर मिल जाता है, तो वो श्री कृष्ण को याद करता है। श्री कृष्ण को याद करता है तो श्री कृष्ण जो है खाना खा रहे होते हैं, उनके साथ उनके कोई बंधु बैठे हुए होते हैं। तो जब श्री कृष्ण खाना खा रहे होते हैं तो खाना खाते खाते उठ जाते हैं, क्योंकि उस भक्त ने श्री कृष्ण को याद किया था, और वो दौड़ के दरवाजे तक पहुंचते हैं और पहुंच वापस आ जाते हैं। तो जो उनके बंधु होते हैं वो बोलते हैं कि तुम पहले भाग के गए और फिर वापस क्यों आ गए? तो उस बंधु को श्री कृष्ण बोलते हैं, मेरा एक भक्त विपत्ति में आ गया था, जंगल में एक शेर से उसका आमना सामना हो गया था, तो मैं उसे ही बचाने जा रहा था। तो वो कहते हैं, जो श्री कृष्ण के मित्र होते हैं वो कहते हैं कि आप वापस क्यों आ गए फिर? तो श्री कृष्ण उन्हें बताते हैं कि जब तक मैं उनको बचाने के लिए जाता, उसने मुझे याद कर लिया था, मैं जा ही रहा था, लेकिन उस बेवकूफ़ ने पत्थर उठा लिया। मतलब उसने पत्थर उठा लिया। पत्थर उठाने का अर्थ यह है कि उसके अंदर श्री कृष्ण के ऊपर जरा सा भी भरोसा नहीं है। उसे लग रहा है कि श्री कृष्ण नहीं आएंगे, इसीलिए श्री कृष्ण वापस आ जाते हैं। अब शेर को पत्थर मार के अपनी जान बचा ले। तो ये एग्जाम्पल है आपके सामने कि अगर आप किसी की भी भक्ति करते हैं तो उन पर पूर्ण भरोसा रखा जाए। एग्जाम्पल के तौर पे जब द्रौपदी जी का चीर हरण हो रहा होता है तो उस समय पर वो आंख बंद करके हाथ जोड़ के श्री कृष्ण को याद करती हैं। दुशासन वहाँ से साड़ी खींच रहा है, खींच रहा है, खींच रहा है, पर साड़ी ख़त्म ही नहीं हो रही है, क्योंकि द्रौपदी को श्री कृष्ण के ऊपर पूर्ण भरोसा है, पूरा सरेंडर कर दिया गया है उस समय पर। अब कुछ है ही नहीं, जो भी हो वो तुम ही हो, और श्री कृष्ण उनकी रक्षा करते हैं। मैं आपको एक और एग्जांपल दूं कि एक बहुत बड़े श्री विष्णु भक्त हुए हैं, तो वो बहुत बड़े श्री श्री विष्णु के, श्री हरि के भक्त थे। तो लोग उनको आकर अनेकों चीज़ें दान में दिया करते थे। तो एक दिन कोई अमीर व्यक्ति उनके पास कुछ सोने की वस्तुएं दे के चला गया दान में। तो होता क्या है कि कुछ चोरों को पता चल जाता है कि इनके यहाँ पर सोने की वस्तुएं हैं, तो वो रात को उन वस्तुओं को चोरी करने का प्लान बनाते हैं। तो जब वो चोरी करने का प्लान बनाते हैं, रात हो जाती है, और रात को जब उनकी कुटिया में वो चुराने, सामान चुराने के लिए आते हैं, तो उन्हें दिखता है कि दो दो व्यक्ति उनकी कुटिया की रक्षा कर रहे हैं, उनके हाथ में धनुष और तीर है। धनुष और तीर के साथ वो इस तरीके से उस जगह की रक्षा कर रहे हैं। तो वो कहते, वो चोर देखते हैं कि ये किस प्रकार से हो गया, और वो चले जाते हैं। फिर थोड़ी देर के बाद वापस आते हैं। थोड़ी देर के बाद वापस आने के बाद वो फिर देखते हैं कि वहाँ पर दो व्यक्ति उस कुटिया की रक्षा कर रहे हैं। तो ऐसा वो चोर तीन चार बार रात भर वो उस कुटिया के चक्कर काटते हैं, लेकिन उनको वो दो व्यक्ति उस कुटिया के आसपास दिखते हैं। तो अगले दिन ये खबर हर जगह फैल जाती है कि इनकी कुटिया की रक्षा कोई दो व्यक्ति कर रहे थे जिनके हाथ में धनुष और तीर थे। तो ये ये खबर वो जो संत होते हैं उन तक पहुंचती है।
तो उनको ना अंदर से बड़ी बड़ी बड़ा ही करुणामयी भाव आता है कि उनको थोड़ा सा दुख भी होता है कि मेरी वजह से मेरे भगवान को कष्ट हुआ। और उनके कष्ट का कारण ये जो सोने की चीज़ें हैं वो है, उनके कष्ट का कारण ये सोने की वस्तुएँ, इन सोने की वस्तुओं को मैं अभी बाहर फेंक देता हूँ। वो उन सोने की वस्तुओं को अपने का घर से, अपनी कुटिया से बाहर भिजवा देते हैं। अब आप ये सोचें कि वो दो जो व्यक्ति थे तीर और धनुष लेकर, वो कौन रहे होंगे? श्री राम और लक्ष्मण। ये रिसेंट घटना है और मैंने स्वामी सर्वप्रियानंद से इस घटना के बारे में सुना था। स्वामी सर्वप्रियानंद को आप भक्ति के बारे में भी सुन सकते हैं, भक्ति में भक्ति के बारे में उन्होंने अनेकों चीज़ें सुनाई हुई है, आप वो भी सुन सकते हैं। स्वामी सर्वप्रियानंद, ठीक है। तो आपको आपके अंदर ना पूर्ण भरोसा होना चाहिए, पूरा पूरा भरोसा होना चाहिए, पूरा सरेंडर होना चाहिए अगर आप चाहते हो कि चीज़ें आपके लिए काम करें। भक्त के भक्त का भगवान के ऊपर भरोसा होना ही चाहिए। अगर नहीं होगा, अगर भरोसा नहीं रखोगे तो चीज़ें आपके लिए नहीं होंगी। बहुत सारे लोग आप देखना जो सिंपल माइंडेड होते हैं ना, वो भगवान से केवल प्रार्थना ही करते हैं कि मेरे बस से तो है, है नहीं, तू करता हो तो कर दे, तू करेगा, और चीज़ें उनके लिए हो जाती हैं। सो आपको भी इसी प्रकार से होना है। जब और ये एक दिन में डेवलप नहीं होता है, मैं आपको ये भी बता दूंगा कि जो भक्ति है ये एक दिन में डेवलप नहीं होती है, काम करना पड़ता है। इतनी आसानी से भक्ति प्राप्त नहीं होती है। इतनी आसानी से कहते ना लोग कि ज्ञान योग प्राप्त नहीं होता और क्रिया योग क्रिया प्राप्त नहीं होती या कर्म कर्म से मुक्ति प्रदान नहीं होती, प्राप्त नहीं होती। उसी प्रकार से भक्ति मिलना भी इतना आसान नहीं है, परंतु आप डेली मेहनत करोगे तो चीज़ें आपके अंदर से अपने आप होने लगेंगी। आपके अंदर वो भाव आने ही लगेगा कि चाहे कुछ भी हो जाए, अब तो मैं मेरा मेरा टोटल सरेंडर हो चुका है, और चीज़ें फिर आपके लिए घटित होने लगेंगी। तो इसी प्रकार से चाहे फिर आप बजरंग बली जी को याद करें, चाहे Ling Bhairavi Devi को याद करें, लेकिन आपके अंदर ये भाव होना ही चाहिए। आप, मैं आपको एक और चीज़ बोलना चाहूँगा कि केवल आप बजरंग बली को इसलिए याद करना चाहते हैं या देवी को इसलिए याद करना चाहते हैं कि आप किसी विपत्ति में फंस गए, भूत पिशाच आपके आसपास आ गए तो आप उनका नाम लेना चाहते हो। जानकारी के लिए तो आपको पता होना चाहिए कि Ling Bhairavi Devi पेंडेंट जब आप पहनते हैं तो जो घोस्ट है वो आपको टच नहीं कर सकते। रुद्राक्ष भी पहनोगे तो ऐसी चीज़ें निगेटिव एंटिटीज़ आपको टच नहीं कर सकती। मैंने केवल देवी पेंडेंट पहना हुआ है और मैंने इसके बारे में death inside death and inside story में पढ़ा हुआ पढ़ा है। Sadhguru ने बोला है कि अगर आपके ऊपर आपके पास Ling Bhairavi Devi पेंडेंट है तो ऐसी चीज़ें आपको टच नहीं कर सकती।
लेकिन अगर आप इससे और आगे चल चलना चाहते हैं, जिस तरीके से मैंने अभी एक्सप्लेन किया, भक्ति भाव जो है आपके अंदर से निकलना चाहिए, तो भक्ति के लिए आपको डेली कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। जो एक यंत्र है तो यंत्र तो अपना काम कर रहा है, बट वो यंत्र बताओ किस चीज़ के लिए है? उस शक्ति से जोड़ने के लिए है, वो उस सोर्स से आपको जोड़ने के लिए है। ये यंत्र अपना काम कर रहा है, छोटा सा जो यंत्र उस पेंडेंट के पीछे बना हुआ है वो अपना काम कर रहा है, पर अगर आप ही उनसे कनेक्ट हो जाए तो फिर और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपको इवन याद करने की भी ज़रूरत नहीं होगी, चीज़ें आपके लिए होने ही लगेंगी। संत थे, उन्होंने भगवान को याद भी नहीं किया और भगवान उनकी कुटिया की रक्षा कर रहे हैं। रणवीर अलाहाबादिया ने राजश्री नंदी से ही पूछा था कि अगर हम बजरंग बली को याद करते हैं तो क्या वो हमें उस दुविधा से मुक्त करवाएंगे, उस चीज़ से मुक्त करवाएंगे? तो उन्होंने कहा हो सकता है ये वर्क करे, लेकिन आपने पूरे जीवन में उनका नाम नहीं लिया और उस समय पर नाम ले रहे हो, कहीं आपने सुना होता कि हाँ भाई महावीर मेरी रक्षा करेंगे। चीज़ें हो भी सकती हैं। आपको एक रिलेशनशिप डेवलप करना चाहिए। ये रिलेशनशिप केवल एक मोमेंट के लिए नहीं है, ये रिलेशनशिप तो पूरे जीवन भर के लिए है ना। आप उनसे कनेक्टेड रहना चाहते हो, जब आप उनसे कनेक्टेड रहोगे तो आप कैसी भी सिचुएशन में रहो, आप हमेशा हमेशा अडिग खड़े रहोगे। I hope कि मैं अपना पॉइंट आपके सामने रख पाया हूँ। और जो लोग देवी साधना करते हैं उन लोगों के लिए स्पेशली ये था कि आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आप अपनी साधना करते रहें। ऐसी चीज़ें इर्द गिर्द भटकना हो ही नहीं सकता। आप चैंटिंग करते रहें, देवी स्तुति याद करते रहें और कभी ऐसी अवस्था में फंस जाएं जहाँ पर आपको कुछ दिख ही ना रहा हो, आपको सूझ ही ना रहा हो, तो टोटल सरेंडर, इसके अलावा और कुछ हो ही नहीं सकता। जब आप हर जगह से घिर गए, आपको पता ही नहीं चल रहा है कि क्या किया जाए, that is the moment you surrender, because आपको पता चल गया आपकी लिमिटेशंस। जब चीज़ें हमारी कंट्रोल में होती है ना, हमें लगता है कि भाई हाँ कुछ कुछ नहीं हो सकता। जब एक बल्लेबाज बहुत बढ़िया बैटिंग कर रहा होता है, उसे लगता है कि अब मैं आउट ही नहीं होऊंगा, आउट हो जाता है। होता है ऐसा, मेरे साथ भी कई बार हुआ कि मैंने सोचा कि मैं अब तो मुझे कोई आउट ही नहीं कर, सबसे जो बेकार बॉलर है वही आउट करके चला जाएगा अनएक्सपेक्टेडली। तो जिस समय पर आपको आभास हो जाए कि आप कुछ नहीं कर सकते, वही मोमेंट है सरेंडर करने का। एक ही मोमेंट चाहिए होता है और उसी मोमेंट के लिए हम लोग इतनी साधना करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं। वो एक ही मोमेंट के लिए हम प्रिपरेशन कर रहे हैं और जब वो मोमेंट आए अपने आप को सरेंडर कर दो। मिलेंगे फिर आपसे अगली वीडियो में। किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, धन्यवाद।